भीबो B20 तो ऐसे मैं दोस्तों भीबो B20 के वहरे में आज आज आपको मैं बताऊंगा लेकिन दोस्तों आपको समझ में नहीं आ रहा है भाई भीबो B20 जो है किदर से आ रहा है अभी तो भीबो B19 भी जो है लाँज नहीं हुआ है इंडिया में तो ऐसे में दोस्तो इस वीडियो को देखते रहे हैं सब कुछ डाउट जो है किलियर करने वाला हूँ और साथी साथ आपको मैं बताने वाला हूँ भीबो B20 जो है इसका प्राइस क्या होगा पेस्टिक्शन क्या मिलेगा साथी साथ लॉंच जो है काव करने वाला है और भीबो की तरफ से दोस्तो एक ओफिस्याली इमेज जो है बाहर आया है जो कि बता रहा है भीबो B20 है और साथी साथ दोस्तो और एक चीज़ बता दू इसका वीडियो भी आ चुका है मतलब एक जो है ऑफिस्यल वीडियो जो है बहार आ चुका है जो कि आपको मैं दिखाने वाला हूँ तो चलिए वीडियो उसको देख लीजिए इस वीडियो उसको अगर पसंद आ रहा है तो प्लीज जल्दी से जल्दी लाइक करना इस वीडियो का लाइक टार्गेत है तकरी इस प्ली जो है फिंगर पिंड मिलने वाला है और काफी पसंद आने वाला है कि इसमें 16 मिलियर कालर को यूस किया जाएगा शाथ बात करो दोस्तों भीबो की तरब से जो लीक्स आ रहे है उसी सबसी इमेज के से देखने में होगा तो यह देख सकते हो दोस्तों यह इमेज है एक जो की आपको दिख रहा है भाई इसमें जो है फॉन साइट में एक कैमेरा मिलेगा और जो रियल साइट है उसमें चार कैमेरास मिलने मला है जो की पेंटे कैमेरास ने इस बड़ चार कैमेरास के साथ आ रहे है 64 मेडा पिक्सल की कैमेरा जो की बहुत ही जवर्दस होगा 686 जो है Sony के तरब से आपको lens मिलने जा रहा है दूसरा camera होने वाला है 16 megapixel की तिसरा होने वाला है 2 megapixel and 5 megapixel की तो ऐसे में दोस्तों यह जो camera है बहुत ही जवर्दस photo आएगा क्योंकि Sony की तरब से lens जो है use किया जा रहा है बात करो दोस्तों font side camera की तो ऐसे में दोस्तों देखने के बाद आपको पता चली चुका है font side camera जो है आपको छोटा सा notch के साथ देखने के लिए मिल रहा है और आप देखलो ए वीडियोस इस वीडियोस में आपको सब कुछ पता चल रहा है तो चलिए दोस्तों अभी बात करते है इस वीडियोस में जो देख रहा है उसी सबसे जो है भीबो बहुत ही चल भी 20 को लेके आ रहा है और अगर बात करो इसकी पैसिवेसन की दोस्तों ऐसे में यह जो फोन है यह 5GB होगा साथी साथ 4GB हो सकता है तो ऐसे में दोस्तों अभी तक कन्फरम नहीं है लेकिन इसका जो है पोसेसर निकल के आ रहा है स्नाप डगन कोलकाम की तरफ से 765 पोसेसर जो की बहुत ही हाई increases है और यह पोसेसर जो है 5GB बेसेस पोसेसर है तो ऐसे में 5G basis processor है इसलिए मान सकते है भाई एफोन जो है 5G होने वाला है साथे साथ इसमें OctaCore देखने के लिए अडरिनुक की तरफ से 640 जो है ग्रैफिक काट आने वाला है और बहुत ही अच्छा नेनोमिटर पर काम करेगा 7.0 जो है नेनोमिटर पर काम करेगा बहुत ही अच्छा जो है इसका clock speed भी है ऐसे में display refresh rate की बात करूँ दोस्तों वह तैसे में 120 refresh rate बताया जा रहा है तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो जल्दी से जल्दी फटावर लाइक ख़दो अभी बात करते हैं दोस्तों बैटरी की तरफ तो ऐसे में बैटरी होगा 4580 MPR की बैटरी साधी साथ आपको इस बार जो है बहुत ही अच्छा चार्जार जो है मिलने जा रहा है दोस्तों अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो जल्दी जल्दी लाइक करो शेयर करो कोमेंट्स करो तब तक के लिए टेक क्यार एंड बाइ बाइ